भजनलाल जाटव तीन हज़ार मतों से आगे चल रहे हैं, खुशबू।
चालू हो गए हैं, ये अंत तक यही रहेंगे।
जी। हम्म हम्म हम्म। खुश हो जाइए, भजनलाल जाटव एक बार फिर से आगे हो गए तीन हज़ार मतों से।
जी जी जी, मैंने आपको कहा था कि आगे भी यही स्थिति बरकरार रहेगी और हम ओवरऑल प्रारंभ से ही हमने पर्टिकुलर को ये नहीं कहा था कि हम इतनी सीट लाएंगे, पर हमने साफ तौर पर कहा था कि हम बढ़त पे हैं और हम बहुमत की ओर हैं और निश्चित तौर पर इंडिया गठबंधन और congress दोनों इस देश के अंदर एक भरपूर अंडर करेंट के रूप में पूरे देश के सामने आएगा।
bjp से जवाब लीजिए, अनिल चोपड़ा आगे चल रहे हैं। राव राजेंद्र सिंह जैसे नेता के सामने एक छात्र नेता बाजी मारता हुआ नज़र आ रहा है शुरुआती रुझानों में।
ठीक ठीक। मैं मैं विक्रम जी के पास जाऊंगी। विक्रम जी सब, स्टूडियो से सवाल आपके लिए आया, नोएडा स्टूडियो से सवाल ये आया है कि अनिल चोपड़ा आगे चल रहे हैं, अनिल चोपड़ा आगे चल रहे हैं और भजनलाल जाटव भी एक बार फिर से आगे हो गए हैं, तो जाहिर तौर पर खतरे की घंटी bjp के लिए।
देखिए, मैं अभी अपन चर्चा कर रहे थे, ये अभी शुरुआती दौर है। जयपुर ग्रामीण भारतीय जनता पार्टी की परंपरागत सीट रही है और
लेकिन वहां सेंधमारी कर दी congress ने।
नहीं, अभी को, कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी।
चौदह हजार मतों से आगे चल रहे हैं अनिल चोपड़ा।
आप अंतिम चुनाव परिणाम तक पहुंचेंगे तो भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से जयपुर ग्रामीण के अंदर कमल का फूल खिलेगा।
चौदह हजार मतों से अनिल चोपड़ा आगे चल रहे हैं।
देखिए, चौदह हजार से है, दो तीन राउंड के अंदर आप पच्चीस राउंड के या छब्बीस राउंड की गिनती जो दस लाख से अधिक वोट अभी बाकी हैं, तो उन पे परिणामों तक हम अभी पहुंचना बहुत जल्दबाजी होगी।
पंद्रह हजार दो सौ पचास हो गया है।
कुछ समय तक हम इंतजार करते हैं, पल पल बदलते परिणामों के अंदर आप देखिए जयपुर ग्रामीण के परिणाम बहुत जल्दी बदलेंगे।
विक्रम जी, विक्रम जी, विक्रम जी, पंद्रह हजार से ज्यादा वोट हो गए जिससे आगे चल रहे हैं और शुरुआत से ही आगे अनिल चोपड़ा बने हुए हैं, यानी कि इस बार bjp के गठबंधन, इंडी गठबंधन की सेंधमारी।
कारण क्या रहा है इनसे पूछ। राव राजेंद्र सिंह जैसा नाम, इतना वरिष्ठ नेता, उनके सामने एक छात्र नेता आता है और शुरुआती रुझानों में पछाड़ देता है, कारण क्या मान रहे हैं?
देखिए, मैं अभी भी पूरे विश्वास के साथ कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी जयपुर ग्रामीण सीट पे विजय प्राप्त करेगी। हम ईवीएम, जब से ईवीएम का दौर आया, हम देखिए कि बड़ी से बड़ी लीड भी कुछ पलों में जाके खत्म हो जाती है। उसी प्रकार आप जयपुर उसके अंदर ग्रामीण के अंदर भी देखेंगे कि जब दौर बदलेंगे, राउंडिंग के दौर चेंज होंगे तो परिणाम भी निश्चित रूप से बदलेंगे।
स्टूडियो से, नोएडा स्टूडियो से एक सवाल आया है कि कारण क्या रहा है, कारण क्या माने कि जो है आपकी कैंडिडेट पीछे रह गए, छात्र नेता आते हैं और आ, इतना शानदार प्रदर्शन करके दिखाते हैं, क्योंकि पंद्रह हजार से ज्यादा वोटों से अभी भी आगे चल रहे हैं और शुरुआत से आगे बने हुए हैं।
देखिए, शुरुआती दौर में काफी बार होता है। मैंने जैसे बताया कि पिछली बार भी लग रहा था कि congress पार्टी चार से पांच सीटें जीतने में सफलता प्राप्त करेगी, लेकिन परिणाम आते आते कई बार कौन से क्षेत्र की अभी ईवीएम की काउंटिंग शुरू हो रही है, कौन सी विधानसभा की हो रही है, उन चीजों का बहुत फर्क पड़ता है। तो जैसे ही राउंड परिवर्तित होगा तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को सफलता मिलेगी। ये एक शुरुआती दौर है और शुरुआती दौर में congress के कार्यकर्ताओं को भी खुश होने का एक अवसर मिल रहा है, तो उन्हें निश्चित
ठीक,
लेकिन
रूप से होना।
सुमित, सुमित हिमाद्री, आप सुन रहे हैं कि शुरुआती दौर में जो है congress को खुश होने का मौका मिल रहा है।
लेकिन congress ही कह रही है खुशबू, पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot बार बार दोहरा रहे थे कि इस बार हम ये congress से लीजिए आप ये वाला सवाल। पूर्व सीएम ashok gehlot बार बार कह रहे थे कि इस बार हम डबल डिजिट में आ रहे हैं, कितनी सीटों पर आ रहे हैं, जरा एक बार बताइए, पूछे उनसे।
हम्म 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 पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot बार बार कह रहे थे कि इस बार हम डबल डिजिट से आ रहे हैं, कितने डिजिट से आ रहे हैं इस बार आप?
देखिए, ये साफ तौर पर है कि हमने तैयारी 25 के लिए करी थी, लेकिन फिर भी मान लीजिए हम 15 तक तो बिल्कुल आश्वस्त हैं कि Rajasthan के अंदर हमारे को 15 सीटें मिलेंगी और देश भर के अंदर हमारे को बिल्कुल बिल्कुल हम बिल्कुल मान।
आप 15 सीट मान के चल रहे हैं। देखिए, हम तो लगातार बात कर रहे थे कम से कम 6 से 9 सीट की, लेकिन congress कह रही है कि कम से कम 15 सीट हम लेकर जाएंगे। सुमित।
बिल्कुल खुशबू, 15 सीट की congress बात कर रही है। हमने तो 6 से 9 का आंकड़ा बताया था, लेकिन congress की तरफ से जो है उम्मीदें बढ़ती जा रही है जिस तरह के रुझान सामने आ रहे हैं। और ऐसे में खुशबू, अपने साथ जो गेस्ट आपके वहां पर मौजूद है उनसे पूछिए कि bjp ने पूरी कोर कस, कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी और उधर congress की इस बार साख दाव पर थी, तो क्या अगर congress सीटें जीतती है तो सीधे तौर पर पीसीसी चीफ डोटासरा को इसका फायदा मिलेगा?
हम्म, हम्म। तो जाहिर तौर पर सर देखा जाए राजेंद्र जी कि congress अगर अच्छी खासी सीट निकाल लेती है।